नमस्ते साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। साथियों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फर्स्ट टाइमर आपकी बच्ची अगर 21 दिनों की प्रेग्नेंट है तो आप कैसे पता करें, कैसे पहचानें, सारे सिम्टम्स मैं आपको दिखाने वाला हूं, बताने वाला हूं कि कौन-कौन से सिम्टम्स देख करके आप आसानी से अपनी बच्चिया की 21 दिनों की प्रेगनेंसी है वो चेक कर सकते हैं। तो इसके लिए देखिए, आपको थोड़ा सा अपनी जो बच्चिया है ना उसकी हिस्ट्री में जाना होगा। आपने जब अपनी बच्चिया की एआई करवाई थी उससे पहले, यानी जो साइलेंट हीट आई थी, या फिर आपकी जो बच्चियाँ पहली बार में रमाई थी, क्योंकि कई बार क्या होता है देखिए, अचानक से जो बच्चियाँ है ना वो हीट में आती नहीं है, लेकिन पशुपालक ऐसा सोचता है, क्योंकि जब साइलेंट हीट रहती है उस समय पशुपालक भाई को पता नहीं चल पाता है। तो ऐसे में जब रमाती है तो जो पशुपालक भाई वो एआई करवा देता है, यह तो ठीक है, लेकिन उससे पहले यानी जब बच्चियाँ आपकी साइलेंट हीट में आती है तो सर्वप्रथम जब डिस्चार्ज दिखाती है, ये जो बच्चिया है ये 21 दिनों की गाभिन हुई है आज। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम बात करें सिम्टमों की, अगर हम बात करेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा मैं आपको बता दूं कि जब ये 21 दिनों की आज गाभिन हुई है, उससे पहले यानी जब ये हीट में आई थी तो हीट जो शुरुआती हीट रहती है जो बछिया की, उसमें ये हल्का सा गाढ़ा सा चिपचिपा सा पदार्थ है वो डालती है। उसके बाद क्या होता है कि ये दोबारा जब 21 दिनों के बाद हीट में आती है तब है वो थोड़ा सा पतला डिस्चार्ज है वो दिखाती है और साथ साथ साइलेंट हीट रहती है, जैसे ज़मीन का सूंघना, साथ ही साथ दूसरा जो पशु पास में उसको परेशान करना। इसके अलावा थोड़ी सी चंचल भी रहती है शुरुआत में, आप दूसरे स्थान पर बांधते हैं या फिर चराने ले जाते हैं या पानी पिलाने ले जाते हैं तब ये दौड़ती है। तो ये सिम्टम्स आपको उस समय दिखाई देते हैं जब आपकी बच्चियाँ साइलेंट हीट में रहती है। उसके बाद अगले जो 21 दिन होते हैं उस समय अगर आप सही से खान पान करवाते हैं अपने बच्चिया को तो वो फिर जो खुलकर है वो हीट में आ जाती है। उस पर भी मैंने वीडियो बनाया हुआ है कि आपकी जो बच्चिया है वो खुलकर हीट में कैसे आ सकती है, आपको क्या खिलाना पिलाना है वो भी आप देख लेना, लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो साथियों, अभी अगर हम बात करें इसके 21 दिनों की, तो देखिए 21 दिनों की जब गाभिन हो गई है तो ये अब एकदम शांत, देखिए अभी बच्चिया को बांधा है तो देखिए ये बच्चिया खड़ी हुई है, ये देखिए आते ही आराम से बैठ गई है, देखिए आई और आते ही बैठ गई। यहाँ पर आपको देख सकते हैं कोई मूवमेंट कोई हलचल दिखाई नहीं दे रही, आई और आराम से बैठ गई। इसके अलावा जो दूसरा सिम्टम आपको दिखाई देगा, जो सिम्टम हीट के दौरान दिखाई दे रहे थे, यानी डिस्चार्ज दिखाई दे रहा था हल्का, या फिर जो चंचलता थी वो अब बिल्कुल भी दिखाई नहीं देगी इक्कीस दिनों के दौरान। और हल्का सा डिस्चार्ज है वो अभी भी दिखाई दे सकता है, कुछ पशुओं में ये दिखाई नहीं देता है। जैसा कि अब इस बच्चे में आप देखेंगे तो ये देखिए पूंछ के हल्का सा ये देखिए गाढ़ा है जो लगा हुआ है डिस्चार्ज, इधर ये भी लगा हुआ है देखिए, और इधर ये देखिए।
ये भी गाढ़ा यहाँ पर लगा हुआ है। तो ये सिम्टम्स है 21 दिनों की जब आपकी बच्चा गाभिन हो जाएगी, इस दौरान ये सिम्टम दिखाई देंगे कि जो डिस्चार्ज दिखाई देगा वो थोड़ा सा गाढ़ा रहेगा। और अगर डिस्चार्ज दिखाई नहीं भी दे, क्योंकि बहुत सारे पशुपालक भाई कहते हैं कि हमारी जो बच्ची है वो प्रेग्नेंट है या नहीं, उसने डिस्चार्ज जब नहीं दिखाया एआई करवाने के बाद, तो अगर एआई करवाने के बाद डिस्चार्ज दिखाई नहीं भी दे तो भी आपकी बच्चा गाभिन हो सकती है अगर वह हीट में नहीं आ रही है। मतलब अगर वो वाले सिम्टम्स नहीं है, उसकी चंचलता नहीं है और साथ ही साथ हल्का हल्का जो खाना है वो भी थोड़ा सा ज़्यादा खा रही है, इसके अलावा उसका जो स्वभाव है वो थोड़ा और सरल हो गया पहले से, तो ये सारे सिम्टम्स है वो आपकी बच्चिया को कहीं ना कहीं इंगित करते हैं कि आपकी बच्चिया वो प्रेग्नेंट हो चुकी है। इसके अलावा थोड़ा सा प्यास में भी आपको बढ़ोतरी होती दिखाई देगी, आराम करती हुई आपको ज़्यादा नजर आएगी। अभी हम इसको खड़ा करते हैं, ये देखिए एकदम मस्त है, ये देखिए। तो ये अभी देखिए पहले क्या था, जब ये हीट में आती थी तो तब उस समय वो ज़्यादा अपने पास है वो फटकने नहीं देती थी, क्योंकि और अपना जो सिर है वो भी बार बार मारती थी, अपना मुंह है वो बार बार पीछे की तरफ ले जाती थी चाटने के लिए। तो ऐसा अब नहीं है। अब देखिए, अब देखिए इसका स्वभाव एकदम सरल हो गया। ये देखिए कहीं भी आप यहाँ पर देखिए हाथ है वो लगा सकते हैं कहीं भी, ये देखिए, वरना ये जब हीट में आती थी उस समय ये सब संभव नहीं था। ये देखिए आप अडर के भी इस प्रकार से हाथ लगा सकते हैं। तो ये सारे सिम्टम्स है, ये आपकी जो प्रेग्नेंट बच्ची है उसमें आपको दिखाई देंगे। ये देखिए, तो आप आराम से पता कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको अपने जो बच्चे है ना उसके अंदर, यानी आप जब अपने डेयरी फार्म में रहेंगे तब आपको ये पता चलेगा। अगर आप डेयरी फार्म में समय नहीं दे रहे हो, अपने बच्चे को देखभाल है वो सही से नहीं हो रही है, तब आपको पता नहीं चलेगा कि आपकी बच्चियाँ गाभिन ठहर गई है या नहीं ठहरी है। तो इसके लिए आपको समय देना पड़ेगा। जैसा कि मैंने आपको बताया, जब ये हीट में आई थी तो तीन बार ये हीट में आई थी, साइलेंट हीट थी। सबसे पहले इसने जो हल्का डिस्चार्ज दिया था गाढ़ा, उसके बाद साइलेंट हीट, उसके बाद खुल करके हीट में आई थी। उसके बाद जब एआई करवाई तो 21 दिन बाद ये हीट में बिल्कुल भी नहीं आई और ये सिम्टम्स देखने को मिले। ये जो आप मैं, मैं दिखा रहा हूँ, ये डिस्चार्ज भी गाढ़ा और इसके साथ साथ इसका जो स्वभाव है उसमें भी बदलाव आया है। तो ये सारे सिम्टम्स है आपकी बच्चा के गाभिन के पुख्ता सबूत है। तो आप भी इस प्रकार से पहचान है वो कर सकते हैं। आई होप वीडियो पसंद आए, पसंद आए लाइक करें, चैनल बने सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।